हाय गाइस, मेरा नाम है तेज, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल NewTechWorWorld पर। दोस्तों, आज का वीडियो काफ़ी काम का है और इम्पोर्टेंट है। आज के वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने android phone को सिक्योर कर सकते हैं hacking और cyber fraud से। दोस्तों, कई बार आपने न्यूज़ में पढ़ा होगा कि Paytm KYC अपडेट के नाम पर साइबर ठगों ने लोगों के अकाउंट से पैसे निकाल लिए, या फिर कई बार credit card के पॉइंट रिडीम कराने के नाम पर लिंक भेजा और लिंक पे जैसे क्लिक किया यूजर ने, उसके अकाउंट से पैसे निकल गए। और कई बार आपने ये भी सुना होगा किसी का फ्रेंड का, आपका रिलेटिव का Google account hack हो गया, किसी का Facebook account hack हो गया। तो आखिर चूक हो कहाँ रही है, लोगों से कहाँ गलतियाँ हो रही है? तो आज के वीडियो में आपको ये बताऊंगा कैसे आप अपने मोबाइल को सिक्योर कर सकते हैं hacking और cyber fraud से, और कैसे आप इन fraud messages को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। एक बात मैं बता देना चाहूँगा दोस्तों यहाँ पे कि जो भी मैं यहाँ पे सिक्योरिटी टिप्स आपको बताने जा रहा हूँ, ये आपको किसी भी और इंटरनेट या वेबसाइट पे नहीं मिलेगी या किसी और यूट्यूब चैनल पे नहीं मिलेगी। जो भी नॉलेज मैं यहाँ शेयर कर रहा हूँ वे मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस जो मैंने नॉलेज गेन की है वही मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। और आपको अगर इस वीडियो से पूरी इन्फॉर्मेशन लेनी है तो इस वीडियो को आपको पूरा एंड तक देखना पड़ेगा। अगर आपने बीच में स्किप कर दिया तो हो सकता है कोई इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपसे मिस हो जाए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि कैसे आप अपने एंड्रॉयड मोबाइल को सिक्योर कर सकते हैं hacking और cyber fraud से। दो-, दोस्तों, सबसे पहले जान लेते हैं कि hacking और cyber fraud में क्या अंतर होता है। तो जैसे मैं आपको बता देता हूँ कि hacking एक्चुअली क्या होती है कि hacking में क्या होता है, एक ऑथराइज एक्सेस ही होता है, आपका मोबाइल है या फिर आपका ईमेल अकाउंट है या फिर आपका, अ, बैंक अकाउंट है, उसमें क्या किया जाता है कि आपकी इंफॉर्मेशन या आपकी नॉलेज के बिना उसको ट्रांजैक्शन वहाँ से किया जाता है या फिर आपके अकाउंट को एक्सेस किया जाता है। इसमें hacking में क्या होता है कि जो हैकर्स होते हैं आपके पासवर्ड को क्रैक कर सकते हैं या फिर आपके जो डिवाइस है जैसे मोबाइल है या फिर आपका जो लैपटॉप है उसमें मालवेयर इम्प्लांट कर देते हैं या फिर की लॉगर्स जैसे इंस्टॉल कर देते हैं, उसकी सहायता से वो आपके पासवर्ड और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन चुरा लेते हैं। अब cyber fraud क्या होता है, cyber fraud जो करते हैं fraudster, उनको कोई खास नॉलेज नहीं होती कंप्यूटर्स की, वो आपकी लैक ऑफ नॉलेज या अटेंटिवनेस का फ़ायदा उठाते हैं। जैसे आपको Paytm KYC अपडेट करने का मैसेज भेज दिया जाएगा, आप उस पर लिंक पे क्लिक करोगे तो हो सकता है उसकी एक पेटीएम की क्लोन वेबसाइट को आप लैंड करोगे, वहाँ पे आप अपनी इन्फॉर्मेशन दोगे, ओटीपी दोगे और वो आपके अकाउंट से पैसा निकाल लेंगे। या फिर हो सकता है कि कई बार आपका फ़ोन पे बैक आकर frauds आपको सारी इन्फॉर्मेशन आपसे ले लें, जो भी यूज़र आईडी, पासवर्ड, ओटीपी, और आपके अकाउंट से पैसे निकाल लेते हैं। अब मैं आपको कुछ एग्जांपल बता देता हूँ यहाँ पे जो टेक्स्ट मैसेज fraudster भेजते हैं। आप देख सकते हैं ये मैसेजेस में ये एक भेजा हुआ है, dear customer, your Kotak Mahindra bank account is suspended, please update your account, click this link. तो आप देख सकते हैं ये जो मैसेज आया है एक मोबाइल नंबर से आया है, एक तो ये इसी से आपको पता चल जाएगा फ्रॉड मैसेज है। दूसरा जो यहाँ पे ये लिंक दिया गया है कोटक बैंक का नहीं है, कोई फर्जी साइट का वेबसाइट का लिंक है, N G R O K dot I O, यानी कि आपकी कोटक बैंक की वेबसाइट तो है नहीं। एक ये भी आपका इस टाइप का मैसेज भी है, ये देख सकते हैं इसमें ये मोबाइल नंबर से आया ये भी मैसेज, इसमें बोला गया है कि dear customer your Paytm K Y C suspended, click this link और कॉल दिस नंबर। तो इसमें दोनों तरीके से आपको फंसाया जा रहा है, या तो आप लिंक पे क्लिक करेंगे या फिर आप मोबाइल नंबर पे कॉल करेंगे। तो मोबाइल नंबर पे कॉल करेंगे तो वो आपको कोई ऐप इंस्टॉल करने को बोलेंगे fraudster, जैसे आपकी team viewer या फिर कोई किस सपोर्ट ऐप होती है, जो remote access के लिए ऐप्स होती हैं वो आपको इंस्टॉल करवाई जाएंगी। उस ऐप्स के द्वारा फिर आपका क्या हुआ कि अकाउंट से सारी इन्फॉर्मेशन उनको मिल जाएंगी। और दूसरा यहाँ पे एक और चालाकी ये करते हैं जो fraudster, इसमें लिंक को शॉर्ट कर देते हैं। जैसे आप देख सकते हैं बिट डॉट एल वाई, ये आपका जो फर्जी वेबसाइट का लिंक है, यहाँ शॉर्ट कर दिया है इसको। तो आगे मैं बताऊंगा कैसे आप पता कर सकते हैं इसको शॉर्ट लिंक को एक्सपेंड करके ये लिंक है क्या। तो एक चीज़ और बता देता हूँ कि कई लोग सोचते हैं जैसे ट्रू कॉलर पे कॉल करते हैं तो वहाँ पे पेटीएम कस्टमर केयर का नाम लिखा आएगा या फिर पेटीएम का लोगो आएगा तो जेन्युइन नंबर होगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। ट्रू कॉलर पे कोई भी नाम चेंज कर सकता है और वहाँ पे अपना लोगो भी लगा सकता है। तो ये चीज़ आपको सावधान होने की ज़रूरत है। अब जैसे आपके जेन्युइन मैसेज है वो कैसा आता है बता देता हूँ। जैसे ये एस बी आई कार्ड का मैसेज है तो इसमें A X dash S B I C R D इस टाइप से मैसेज आया है और यहाँ पे आपको कोई मोबाइल नंबर कॉल करने के लिए नहीं बोला गया। और एक ये ब्लू डार्ट का जैसे मैसेज देख सकते हैं, इन्होंने अब ये अच्छी चीज़ है यहाँ पे बताना भी चालू कर दिया है, fraud alert, Blue Dart is reachable only on this number और write us on this email ID. तो इन्होंने ये बताना भी चालू कर दिया है कि ये हमारा कस्टमर केयर का नंबर, इधर उधर आप बात मत करें, किसी मोबाइल नंबर पर यहाँ पे बात करना है। तो इस तरीके से आप इन मैसेजेस को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि जो ये फ्रॉड वेबसाइट है इनको आप कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं और जो शॉर्ट लिंक है उनको कैसे एक्सपेंड कर सकते हैं। तो जैसे ये वाली वेबसाइट है जो आया था, इसमें कोटक बैंक का लिंक आया था, इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ। इसके बाद ये वेबसाइट है डोमेन टूल्स डॉट कॉम, इसमें जाके अब इसकी हम चेक करते हैं डोमेन की एक्चुअली में ये वेबसाइट है कहाँ पे होस्ट की गई है और इसकी पूरी डिटेल यहाँ मिल जाएगी हमको। तो इसको क्लिक करते हैं इस लिंक को, ये वाली वेबसाइट है। अब यहाँ पे जो हमने वेबसाइट थी उसको कॉपी करते हैं, पेस्ट करते हैं उस लिंक को, उसको सर्च करते हैं। तो आप देख सकते हैं इसकी पूरी वेबसाइट की डिटेल यहाँ मिल गई है आपको। ये कहाँ पे होस्ट है आप देख सकते हैं, ओरेगॉन या अमेजन टेक्नोलॉजी यहाँ पे होस्टिंग है, ये यूएस में रजिस्टर्ड है वेबसाइट। इस वेबसाइट का आईपी एड्रेस भी यहाँ पे दिया गया है, तो इस आईपी से भी आप पता लगा सकते हैं कि वेबसाइट एक्चुअल में कहाँ होस्ट कर रही है। अब लिंक जो एक्सपेंड करने का मैं बताता हूँ, जैसे कि ये वेबसाइट है, आपको शॉर्ट लिंक को एक्सपेंड करने के लिए इसको क्लिक करते हैं और यहाँ पे वो वाला लिंक पेस्ट करते हैं जो शॉर्ट में आपको दिया गया था। जैसे ये बिटल डॉट एल वाई वाला लिंक आपको भेजा गया था, तो इसको कॉपी करके यहाँ पे मैं पेस्ट करता हूँ। तो इस लिंक को एक्सपेंड किया तो आप देख सकते हैं ये आ रहा है आपका यहाँ पे जो एक्सपेंड किया इस लिंक को, तो ये स्टार्टिंग में तो कुछ ये नंबर्स हैं, उसके बाद है एन जी आर ओ की डॉट आया, तो वही सेम ही वेबसाइट है। अब मैं, दोस्तों अब मैं आपको मोबाइल को सिक्योर करने के लिए सिक्योरिटी टिप्स बताऊंगा, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है और आपको उनको ध्यान से सुनना है। तो सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल को लॉक करके रखना पिन, पासवर्ड, पैटर्न, फिंगरप्रिंट से।
तो ये इसलिए नहीं लॉक करना है कि आपकी पर्सनल चैट कोई पढ़ लेगा व्हाट्सएप की या फिर आपके पेरेंट्स आपकी गर्लफ्रेंड की फ़ोटो देख लेंगे। ये आपको इसलिए लॉक करना है कि जिससे कि आपका जो अनऑथराइज एक्सेस है, जैसे आपको कोई रिमोट कंट्रोल करना चाहता है आपके मोबाइल को, तो वो नहीं, जब तक आपका मोबाइल लॉक है वो एक्सेस नहीं कर पाएगा। इसके अलावा जो आपके इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन है, ईमेल्स हैं, ओटीपी, वो भी आप रीड नहीं कर पाएंगे। और दूसरी चीज़ आपको करनी है वो है कि आपको जो नोटिफिकेशन है वो लॉक स्क्रीन पर हाइड करना है। वो मैं आपको बताता हूँ आप कैसे हाइड कर सकते हैं। दोस्तों आप देख सकते हैं लैपटॉप पे मैंने अपने मोबाइल की स्क्रीन को कास्ट किया है। तो अब जैसे मेरे ये नोटिफिकेशन दिख तो रहे हैं लॉक स्क्रीन पर, लेकिन ये इसकी डिटेल्स इसमें आ नहीं रही है। जैसे मैं इसको एक्सपेंड करने की कोशिश करता हूँ तो लॉक स्क्रीन का पासवर्ड डाला जाता है। तो आपको ये सेटिंग करनी है नोटिफिकेशन की कि आपके लॉक स्क्रीन पर सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन शो ना हो। तो इसके लिए मैं अगर बाय डिफ़ॉल्ट तो ये ऑन रहता है, अगर नहीं है तो मैं बताता हूँ कैसे ऑन करना है। तो इसके लिए जैसे आपको सेटिंग में जाना है, इसमें आप नोटिफिकेशन सर्च करिए, sensitive notification, show sensitive content when locked. अगर आपका ये टिक है, मान लो ये ऑप्शन टिक है, तो आप देख सकते हैं लॉक करेंगे स्क्रीन को तो आपकी सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ शो हो जाएंगी। आप देख सकते हैं ये जितने भी नोटिफिकेशन यहाँ शो हो रहे हैं। तो आपको ये वाला ऑप्शन यहाँ से टर्न ऑफ करना है, ये ध्यान रखना आपको। इसके अलावा आपको क्या करना है, जो भी ऐप्स है उनको लॉक करके रखना है। जैसे इंपॉर्टेंट ऐप्स है आपकी, पेटीएम है, मोबाइल बैंकिंग है, व्हाट्सएप है, जीमेल है। तो इसके लिए क्या कर सकते हैं आप, एक एक्स्ट्रा ऑथेंटिकेशन के लिए एक तो आपका हो गया स्क्रीन का लॉक कोड हो गया, इसके अलावा ऐप का लॉक कोड अलग से और बनाना है। दोस्तों कई मोबाइल में तो इनबिल्ट ही ऐप लॉक आता है। जैसे मैं बताता हूँ वन प्लस मोबाइल में जैसे ऐप लॉक इनबिल्ट आता है, तो मैं इससे एप्लीकेशन को भी लॉक कर सकता हूँ। जैसे ऐप लॉकर है ये, यहाँ पे ऐप लॉकर को ओपन करेंगे, यहाँ पे अपना पिन आपको डालना पड़ेगा मोबाइल का। इसके बाद में जैसे यहाँ पे ऐड कर सकते हैं ऐप्स, जो भी आप लॉक करना चाहते हैं वो ऐप को टिक कर लेंगे। तो उसमें क्या होगा कि नेक्स्ट टाइम जब ऐप को आप खोलेंगे, जैसे कि एयरटेल एक्सट्रीम, अमेजन म्यूजिक, इसको लॉक कर देता हूँ मैं, ठीक है। अब जैसे अमेजन म्यूजिक को मैं खोलता हूँ तो ये मुझसे एक और ऑथेंटिकेशन मांगा जाएगा। ये देख लीजिए यहाँ पे आपको पासवर्ड मांगा जा रहा है। तो ये वाला पासवर्ड आपको जो ऐप लॉक का डिफरेंट यूज़ करना है, जो कि आपका स्क्रीन लॉक का पासवर्ड है। अगर आपके मोबाइल में ये ऐप लॉक नहीं है तो आप प्ले स्टोर से भी इंस्टॉल कर सकते हैं। तो ये वाली ऐप है जैसे ऐप लॉक, ये वाली ऐप इंस्टॉल कर सकते हैं, डू मोबाइल ऐप लॉक। तो इसमें आप पैटर्न या फिर पिन जो भी चूज कर सकते हैं उसे डबल लॉक कर सकते हैं अपनी एप्लीकेशंस को। अब यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आप जो भी एप्लीकेशन इंस्टॉल करते हैं अपने मोबाइल में, आपको प्ले स्टोर से इंस्टॉल करनी है। आपको थर्ड पार्टी ऐप या फिर इंटरनेट पर जाके इंस्टॉल नहीं करनी है, क्योंकि उनकी एप्लीकेशन की अथॉरिटी या जेन्युइनिटी का कुछ पता नहीं होता है। वो एप्लीकेशन आपका मालवेयर भी हो सकती है, आपका डाटा कहीं और भी भेज सकती है।
अब आपको Google Play Protect turn on करके रखना है अपने मोबाइल में। मैं बताता हूँ कैसे ऑन करना है। जैसे आप Google प्ले स्टोर में जाएंगे तो यहाँ पे जैसे अपने अकाउंट में आप जाते हैं तो एक ऑप्शन मिलेगा आपको प्ले प्रोटेक्ट। इसको जैसे ओपन करेंगे तो यहाँ पे एक गियर आइकन है, इसको क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दोनों ऑप्शन आप टिक कर दीजिए, scan apps with Play Protect और एक है इम्प्रूव हार्मफुल ऐप डिटेक्शन। तो आपका क्या होगा कि ये आपका जो भी एप्लीकेशन आप इंस्टॉल करेंगे उसको ये स्कैन कर लेगा इंस्टॉल करते समय, और इसके बाद इसमें स्कैन करने का ऑप्शन भी है, यहाँ से भी आप स्कैन कर सकते हैं। आप थर्ड पार्टी एप्लीकेशन भी इंस्टॉल कर सकते हैं अपने मोबाइल में, जैसे कि लुकआउट हो गया, अवास्ट हो गया, वीजी हो गया, मालवेयर ऐप्स को या एप्लीकेशन को स्कैन करने के लिए। दोस्तों, आपको अपने मोबाइल को टाइम टू टाइम अपडेट करते रहना है, क्योंकि जब भी अपडेट आती है मोबाइल की तो उसमें सिक्योरिटी पैच अपडेटेड हो जाते हैं। जो भी उसमें आपका वनरेबिलिटी होती है ऑपरेटिंग सिस्टम, उसको पैच कर दिया जाता है। इसके अलावा जितनी भी एप्लीकेशन उनको आप अपडेट करते रहिए। ऑटो अपडेट भी आप टर्न ऑन कर सकते हैं, और वेब ब्राउजर और बैंकिंग ऐप जो इंपॉर्टेंट ऐप्स है इनको तो आपको अपडेट जरूर करना है टाइम टू टाइम। अब आपको इंपॉर्टेंट चीज़ बता देता हूँ कि आपका जो Google account है या माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट है या फिर कोई भी Facebook account, सब में आपको two step verification turn on करना है। two step verification में क्या होता है, एक बार डबल ऑथेंटिकेशन टर्न ऑन हो जाता है। एक तो आपका पासवर्ड हो गया फर्स्ट ऑथेंटिकेशन, सेकंड ऑथेंटिकेशन आपका हो जाता है वो आपका जैसे ओटीपी के रूप में हो सकता है जो टेक्स्ट मैसेज में आता है, या फिर Google ऑथेंटिकेटर ऐप हो सकती है, या फिर आपका सेकेंडरी ईमेल में भी आपका ओटीपी जा सकता है। तो ये आपको टर्न ऑन करके रखना है। तो ये कैसे टर्न ऑन करना है इसके लिए मैंने एक वीडियो बनाई हुई है पहले, उस वीडियो को आप देख सकते हैं। ऊपर आई बटन में उसका लिंक आ गया है, वहाँ से क्लिक करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं और जान सकते हैं कैसे आपको two step verification turn on करना है अपने Google account का। इसके अलावा आप टाइम टू टाइम रिव्यू कर लीजिए, जिस जिस ऐप्स को आपने एक्सेस दी हुई है Google account में उनका आप रिव्यू करते रहिए कि कहीं ऐसा तो नहीं है किसी ऐसी एप्लीकेशन या सर्विस ने आपकी Google account की एक्सेस ले रखी है जिसको आप जानते ना हो। तो वो मैं बता देता हूँ कैसे चेक करना है आपको। आप अपने Google account के सिक्योरिटी में जाएंगे तो वहाँ देख सकते हैं मेरा यहाँ पे two step verification turn on है। इसके अलावा आप देख सकते हैं कि जो डिवाइसेस लिंक है मेरे Google account से वो भी यहाँ लिस्टेड है, जिसमें साइन इन किया हुआ मैंने। android device हो सकती है, आईफोन हो सकती है, विंडोज़ डिवाइस हो सकती है। इसके अलावा आप देख सकते हैं third party app with account access, तो ये सारी ऐप्स यहाँ से आप देख सकते हैं, मैनेज थर्ड पार्टी ऐप्स। अगर आपको कोई ऐसी ऐप यहाँ नज़र आती है जिसको आपने एक्सेस प्रोवाइड नहीं की है, तो ऐप को आप यहाँ से डिलीट कर सकते हैं। दोस्तों, जब क्रोम ब्राउज़र या कोई सा भी ब्राउज़र है उसमें आपको पॉपअप्स जो आते हैं उसको विंडोज़ पॉपअप खुलती हैं उसको टर्न ऑफ करके रखना है, क्योंकि कई बार पॉपअप्स में आपके कई लिंक खुल जाते हैं जो आपके मालिशियस लिंक्स हो सकते हैं, या फिर कोई ऐप इंस्टॉल हो सकती है आपकी मालवेयर, तो उसको डिसेबल करके रखना है। तो वो मैं बता देता हूँ आपको। जैसे आप क्रोम ब्राउज़र की सेटिंग में जाएंगे, क्रोम ब्राउज़र की सेटिंग में जाएंगे तो यहाँ देखेंगे एक ऑप्शन है आपको साइट सेटिंग्स, या साइट सेटिंग में टैप करेंगे यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ देख सकते हैं एक ऑप्शन है ब्लॉक पॉपअप्स एंड रिडायरेक्ट्स। तो ये आप देखिए इसका यहाँ पे आपका पॉपअप्स एंड रिडायरेक्ट अलाउड ये ऑप्शन है, इसको आपको डिसेबल करना है। दोस्तों अब मैं आपको एक एक इंपॉर्टेंट चीज़ बता देता हूँ कि जो डिवाइस एडमिन एक्सेस होता है जिन ऐप के पास में, वो आपके एंड्रॉयड मोबाइल का कोई भी डाटा रिमोटली भेज सकती हैं, आपके डिवाइस को रिमोटली वाइप भी कर सकते हैं और रिमोट कंट्रोल से एक्सेस भी किया जा सकता है उन ऐप से। तो आपको ये चेक करना है अपने मोबाइल की सेटिंग में कि एडमिन एक्सेस किस किस ऐप्स को अवेलेबल है। तो इसके लिए आप देख सकते हैं कि जैसे आप सेटिंग में जाएंगे मोबाइल की में, तो वहाँ सर्च करिए आप डिवाइस एडमिन या एडमिन सर्च करिए, डिवाइस एडमिन सेटिंग। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो जो भी एप्लीकेशन जिनको मेरा एडमिन एक्सेस है वो यहाँ पे शो होंगी। फाइंड माई डिवाइस इस ऐप को एक्सेस है क्योंकि ये ऐप मुझे चाहिए अपने मोबाइल को सर्च करने के लिए, अगर वो कहीं खो जाता है तो मैं इस ऐप से सर्च कर सकता हूँ उसकी लोकेशन। तो इसमें इस लोकेशन में आपकी कोई भी अनऑथराइज ऐप्स नहीं होनी चाहिए। अगर आपकी कोई ऐप है यहाँ पे जिसको एडमिन एक्सेस है और आपको उसकी नॉलेज नहीं है तो उसको आपको अनइंस्टॉल कर देना है। अब आपको सारी एप्लीकेशन जो इंस्टॉल है उनकी परमिशन को भी ध्यान रखना है कि कौन-कौन सी एप्लीकेशन क्या क्या परमिशन ग्रांट की हुई है। जैसे कुछ सेंसिटिव परमिशंस होती हैं आपकी, जैसे आपकी नोटिफिकेशंस की एक्सेस हो गई, आपकी टेक्स्ट मैसेज हो गए, कॉन्टैक्ट्स हो गए, आपके माइक्रोफोन हो गया, कैमरा हो गया मोबाइल का, तो उसकी एक्सेस आपको चेक करनी है कौन-कौन सी एप्लीकेशन को परमिशंस हैं। ऐसा ना हो कि कुछ एप्लीकेशन ऐसी है जिसका आपका आइडिया ना हो, उन्होंने ये सब परमिशन ले रखी है और आपका डाटा सारा यहाँ से रिमोटली किसी और सर्वर पर जा रहा हो। तो वो मैं बताता हूँ कैसे चेक करना है आपको। ऐप परमिशन, जैसे ये वाला ऑप्शन है, तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे किस किस ऐप को क्या क्या परमिशन है वो सब आप यहाँ देख सकते हैं। दोस्तों अगर अपने मोबाइल को आप बेचने जा रहे हैं, सेल आउट करने जा रहे हैं, तो आपको ध्यान रखना है उसको फैक्ट्री रीसेट कन्फर्मली आपको करना है। इसके अलावा आप एक एप्लीकेशन है जैसे आई श्रेडर, ये वाली एप्लीकेशन है, इससे आप सिक्योरली अपने मोबाइल को डिलीट कर सकते हैं अगर आपको उसको सेल आउट करना है। आपको दोस्तों remote access वाली एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं करनी है। अगर आपको ज़रूरत पड़ती है एप्लीकेशन इंस्टॉल करने की, जैसे आपको अपने ऑफिस के काम के लिए ज़रूरत है या किसी पर्सन किसी को आपको हेल्प करनी है remote access से, तभी आप आपको इंस्टॉल करनी है, उसके बाद उसको अनइंस्टॉल कर देनी है आपको। दोस्तों अगर आपका मोबाइल लॉस्ट हो खो जाता है तो आप उसको साइन आउट भी कर सकते हैं, उसका डाटा इरेज भी कर सकते हैं। ये है आपका Google dot com oblique Android oblique find. यहाँ आप देख सकते हैं इसमें लोकेशन फाइंड का ऑप्शन भी है, प्ले साउंड, सिक्योर डिवाइस, इसमें lock device and sign out of Google account ये भी ऑप्शन है, और इरेज डिवाइस भी है। तो आप इरेज डिवाइस को सेलेक्ट करेंगे यहाँ से, तो अगर आपका जो मोबाइल है वो इंटरनेट से कनेक्टेड है तो आपका ऑटोमेटिकली उसका सारा डाटा वहाँ से डिलीट हो जाएगा। तो ये भी आप कर सकते हैं। दोस्तों आपको अपने एंड्रॉयड मोबाइल को टाइम टू टाइम backup भी करना है। आप Google account में backup कर सकते हैं और अपने PC में backup कर सकते हैं। तो इसके लिए मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाई है, उसका वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिया मैंने, वहाँ से भी आप इसको व्यू कर सकते हैं आपको अपने एंड्रॉयड मोबाइल का डाटा को कैसे backup करना है।
दोस्तों, आज की वीडियो में मैंने आपको बताया कि कैसे आप अपने एंड्रॉयड मोबाइल को सिक्योर कर सकते हैं cyber frauds और hacking से। इसके अलावा मैंने डिफरेंट सिक्योरिटी टिप्स भी बताया आपको। आपको ये भी बताया कि जो टेक्स्ट मैसेज हैं, फ्रॉड टेक्स्ट मैसेज, उनको कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो पसंद आया तो कृपया वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करेगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। आपको इस चैनल पर ऐसे ही वीडियो मिलते रहेंगे यूजफुल। Thank you.